सबसे कम गर्व? मैं वास्तव में शर्मिंदा हो गई थी जब मुझे इस कहानी के बारे में पता चला। आप में से कितने लोगों ने film Dhoop Dhoop translate text with your camera 2003 IMDb देखी है? अगर आपने ये फ़िल्म देखी है और आप सोचते हैं कि यह महज एक काल्पनिक कहानी है तो आप सरासर गलत हैं। क्या आप इन्हें जानते हैं? ये है कारगिल युद्ध में वीर गति को प्राप्त हुए महावीर चक्र विजेता कैप्टन अनुज नैयर। कारगिल युद्ध में वीर गति को प्राप्त होने से पहले इन्होंने नौ पाकिस्तानी सैनिकों को मार गिराया और उनके तीन मीडियम मशीन गन बंकरों को ध्वस्त कर दिया। लेकिन असल कहानी है कि किस तरह नौकरशाहों ने, सरकारी तंत्र ने, पुलिस ने और समाज ने इनकी इस महान शहादत के बाद इनके माता पिता के साथ बर्ताव किया। कारगिल युद्ध के बाद सरकार ने शहीदों के परिवारों को पेट्रोल पंप देने का प्रस्ताव रखा। कैप्टन अनुज नैयर के पिता, प्रोफेसर सतीश कुमार नैयर, पहले तो पेट्रोल पंप नहीं लेना चाहते थे, लेकिन आर्मी जनरल के आग्रह पर मान गए और यहीं से उनके बुरे दिन शुरू हो गए। पेट्रोल पंप शुरू करने के लिए उन्हें अग्निशमन विभाग, बिजली विभाग, पुलिस विभाग और भी कई तरह के विभाग से एनओसी यानी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना था। और इस पूरी प्रक्रिया के दौरान उनके माता पिता को तरह तरह के मानसिक उत्पीड़न से गुजरना पड़ा। हर एक विभाग ने उनसे एनओसी जारी करने के नाम पर रिश्वत मांगी। एक पुलिस वाले ने तो उनके पिता को घोर अपमानजनक शब्दों में कहा, तू अनुज का फादर इस मन्ना प्रूव कर तब देता हूँ एनओसी। इसके बाद प्रोफेसर नैयर अपने घर गए और अपने साथ तीन तस्वीरें लाए। एक तब की, जब अनुज दो साल के थे, उनकी गोद में। एक तब की, जब अनुज की छाती पर सितारे सजाकर उन्हें सम्मानित किया गया। और एक तब की, जब वो अपने दिवगंत बेटे की अर्थी को कंधा दे रहे थे। और ये सब क्यों हो रहा था? क्योंकि समाज को लगता था कि इनको तो पेट्रोल पंप मिल गया, अब तो ये करोड़ों कमाएँगे। तो उसमें से थोड़ा सा हिस्सा तो मिलना ही चाहिए। दिल्ली विद्युत बोर्ड ने बिजली कनेक्शन देने से सिर्फ़ इसलिए मना कर दिया क्योंकि प्रोफेसर नैयर पाँच लाख रुपए नहीं दे रहे थे। पूरे एक साल तक उस बहादुर पिता ने अपनी लड़ाई अकेले लड़ी। पेट्रोल पंप को जनरेटर पर चलाया। पर जब एक दिन उनकी सारी जमा पूंजी खत्म हो गई तो उन्होंने चाबियाँ लीं और उन्हें राष्ट्रपति को सौंपने का फैसला किया। एक व्यापारी, जिसके खुद के तीन पेट्रोल पंप थे दिल्ली में, और जिसने कई बार श्री एवं श्रीमती नैयर को गुंडे भेजकर डराया धमकाया भी, उसने उस पेट्रोल पंप को हथियाने के लिए प्रोफेसर नैयर को कई बार दुगुनी कीमत देने का प्रस्ताव रखा, लेकिन पति पत्नी डटे रहे।
एक दिन जब पानी सिर के ऊपर चला गया, तब प्रोफेसर नैयर ने उस व्यापारी से कहा, अपने बेटे को यहाँ लाकर गोली मार दो। उसकी मौत का इल्ज़ाम मैं अपने सिर ले लूँगा और यह पेट्रोल पंप तुम्हें मुफ़्त में दे दूँगा। आखिरकार, translate text with your camera 2001 में कारगिल विजय के उपलक्ष्य में आयोजित कार्यक्रम में वे प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी से मिले। अपनी व्यथा व्यक्त करते हुए उन्होंने कहा, मैं भी एक दिन ऐसा ही एक विजय दिवस मनाऊँगा, तब जब मैं आपके नौकरशाही पर विजय पालूँगा। इसके बाद उन्हें एनओसी भी मिली और बिजली कनेक्शन भी, लेकिन वो कहते हैं, दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्रों से कितनी शहीदों की विधवाओं को प्रधानमंत्री से मिलने का अवसर मिल पाता है। ऐसा क्यों होता है कि जो हमारा है, जिस पर हमारा अधिकार है, वही पाने के लिए हमें सरकारी तंत्र की ऊँची पहुँच का सहारा लेना पड़ता है। प्रोफेसर नैयर आज भी दिल्ली के वसुंधरा एनक्लेव इलाके में कारगिल हाइट्स के नाम से पेट्रोल पंप चलाते हैं। प्रोफेसर नैयर का पहला साक्षात्कार जो आपको दुख और क्रोध से भर देगा।